नमस्कार, Quick News प्रोग्राम में आपका स्वागत है। मैं हूं वीरत दुबे और हम चर्चा कर रहे हैं REC को Maharatna कंपनी का दर्जा मिलने के विषय से संबंधित खबर पर। ग्रामीण विद्युतीकरण निगम REC Ltd को Maharatna का दर्जा दिया गया है। REC एक सार्वजनिक क्षेत्र की non-banking finance company यानी NBFC है, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ उनहत्तर में की गई थी। यह विद्युत मंत्रालय के अंतर्गत आती है, जो देश भर में बिजली क्षेत्र को फंड्स मुहैया कराने और उसके विकास पर ध्यान केंद्रित करती है। REC ने Deen Dayal Upadhyaya Gram Jyoti Yojana DDUGJY और SAUBHAGYA जैसी प्रमुख योजनाओं की सफलता में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। वर्तमान में REC संशोधित वितरण क्षेत्र योजना RDSS के लिए nodal agency की भूमिका भी निभा रही है। Maharatna का दर्जा मिलने से कंपनी के बोर्ड को संचालन और वित्तीय मामलों में अपेक्षाकृत अधिक स्वायत्तता मिलेगी। कंपनी बोर्ड वित्तीय संयुक्त उद्यम और पूर्ण स्वामित्व वाली सहायक कंपनियों को शुरू करने के लिए इक्विटी में निवेश कर सकता है। इसके अतिरिक्त भारत एवं विदेशों में विलय और अधिग्रहण कर सकता है, जिसकी सीमा कंपनी के नेटवर्थ के पंद्रह प्रतिशत तक हो सकती है, लेकिन इसकी सीमा एक परियोजना में पांच हजार करोड़ रुपए से अधिक नहीं हो सकती। भारत सरकार कुछ केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यमों यानी CPSE को विशेष दर्जा देती है तथा इन उद्यमों को Maharatna, नवरत्न और मिनी रत्न कहा जाता है। सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यमों को विशेष दर्जा देने के लिए कुछ मानदंड निर्धारित किए गए हैं। मिनी रत्न कंपनियों को दो वर्गों में बांटा गया है, श्रेणी एक व श्रेणी दो, जिसकी शुरुआत उन्नीस सौ सत्तानवे में की गई थी। श्रेणी दो के लिए कंपनी द्वारा पिछले तीन साल से लगातार लाभ कमाया गया हो और उसकी नेटवर्थ सकारात्मक होनी चाहिए। वहीं श्रेणी एक के लिए कंपनी द्वारा पिछले तीन वर्षों में निरंतर लाभ कमाया गया हो तथा तीन साल में एक बार तीस करोड़ रुपए का शुद्ध लाभ अर्जित किया गया हो। नवरत्न का दर्जा प्राप्त करने के लिए उसे पहले मिनी रत्न का दर्जा प्राप्त होना चाहिए, जिसकी शुरुआत भी उन्नीस सौ सत्तानवे में ही की गई थी। इसके लिए निदेशक मंडल के चार स्वतंत्र निदेशक होने आवश्यक हैं। इसके अतिरिक्त छह अलग-अलग मापदंड, जिसमें नेटवर्थ, नेट प्रॉफिट, कुल श्रम लागत, उत्पादन की कुल लागत, पीबीडीआईटी, मूल्य ह्रास, ब्याज और करों से पहले लाभ और नियोजित पूंजी। Maharatna की शुरुआत दो हज़ार दस में हुई थी। इसके लिए कंपनी को पहले से नवरत्न का दर्जा होना चाहिए। सेबी के नियमों के तहत न्यूनतम निर्धारित सार्वजनिक हिस्सेदारी के साथ भारतीय शेयर बाजार में सूचीबद्ध भी होना चाहिए। पिछले तीन सालों के दौरान औसत सालाना शुद्ध संपत्ति पंद्रह हजार करोड़ रुपए से अधिक होनी चाहिए। पिछले तीन सालों के दौरान औसत सालाना कारोबार पच्चीस हजार करोड़ रुपए से अधिक होना चाहिए। कर भुगतान के बाद पिछले तीन सालों के दौरान औसत सालाना शुद्ध लाभ पांच हजार करोड़ रुपए से अधिक होना चाहिए और देश के अलावा कंपनी का कारोबार विदेश में भी होना चाहिए।